नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज की इस एपिसोड में south indian bank stock को डिस्कस करेंगे। अगर पास्ट वन मंथ के ट्रेंड देखेंगे तो जो अपर प्राइस रहा था वहां से लगभग लगभग देखें तो 12 परसेंट के आसपास की गिरावट रही है। एक कंसोलिडेट जोन के बाद यहां से एक गिरावट दिखी लगभग 4-5 मार्च के समय से आरबीआई ने अपना एक बड़ा फैसला दिया है, उसको समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे। आरबीआई ने इसको नए क्रेडिट कार्ड इशू करने से कर दिया है बैन। यहां देखेंगे कि Reserve Bank of India has issued notice to Federal Bank and South Indian Bank to stop issuing new company branded card, the lender notified the exchange on Wednesday. और इसने कहा है कि जो भी रेगुलेशंस हैं उनको फॉलो करेंगे, जो नॉर्म्स हैं। यहाँ देखेंगे yes sorry South Indian Bank ने क्या कहा, regulatory action is in the line with the norms issue on March seven and that it will not onboard any fresh customer under company brand credit card until it fully compliant with regulator guidelines. तो ये एक निगेटिव खबर रही थी। आरई के शेयर अभी थोड़ा ग्लिच के कारण नहीं दिख रहा है, लेकिन थ्री करोड़ के वॉल्यूम में ये शेयर लगभग फोर परसेंट की तेजी में ट्रेड करते दिख रहा है। और हमने कहा था आरई में अप्लाई नहीं करेंगे, उसको लेकर के बहुत लोग खुश हैं और बहुत सारे क्वेरी ऐसे आ रहे थे कि क्या सर यहाँ इस समय बाई कर सकते हैं क्या। तो पहला इस चीज को समझो, ये एक ट्रेंड लाइन है, तो ट्रेंड लाइन हमेशा यहाँ अगर आप चाहो तो 26 के आसपास एक बाइंग हो सकती है और दूसरी बाइंग जो है वो लगभग 22 के आसपास का होगा। शॉर्ट टर्म मैं यहाँ डबल टॉप के बाद ही यहाँ से बियरिश था, जहां ये दो ट्रेंड की बात मैं कह रहा था 26 और 22। अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो यहाँ और इस दो जोन पे आप बाइंग कर सकते हैं फॉर टारगेट ऑफ 34 और 60 प्लस, लेकिन कौन जो सिक्स मंथ से दो साल रुक सकते हैं। अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो बिल्कुल कॉशन बरतें। इस समय शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो 25 के एसएल को फॉलो करके जो भी शॉर्ट टर्म के लिए लिया है उनका ये टारगेट होना चाहिए। लेकिन मैं कहूंगा इस समय शॉर्ट टर्म को छोड़ो, लॉन्ग टर्म का सोचो, वोलेटिलिटी ज्यादा है, फंस सकते हो, इसीलिए क्वांटिटी इतना ही ले जिसको आप होल्ड कर सकते हैं। और निगेटिव तो इसीलिए है क्योंकि 50 डे मूविंग एवरेज को तोड़ दिया है, तो हो सकता है कि एक डाउनफॉल और भी यहां से दिख जाए।